नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज गिरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। और मैं आपको बता दूं कि ये जो मेरा वीडियो है इसके माध्यम से 15 से 31 जुलाई 2023 के current affairs का जो एनालिसिस है उसको लेकर मैं आप सभी के सामने आ चुका हूं। देखिए, ऐसा था कि ये वीडियो तो आ जाना पहले से चाहिए था, बट कुछ ऐसे कारण हो गए थे जिसके कारण थोड़ा सा बनाने में लेट हो गया, इसलिए आज की डेट में ये वीडियो जो है आप लोगों को मिल रहा है। तो जैसे कि आप जानते हैं, मैं हमेशा कहता हूं कि समय को बिना वेस्ट करे हम लोग क्या करते हैं, शुरू करते हैं। तो खाली स्लाइड आ चुका है। अब खाली स्लाइड आ चुका है मतलब आप जान लो इसमें कौन होंगे, एक साहित्यकार होंगे और उनकी रचनाएं होंगी। तो ध्यान रखिएगा, आज का कोड ऐसा है कि तीन जन भाई बहन है, ठीक है, तीन जन भाई बहन है, दो जन भाई हैं और एक जन बहन है। तो दो भाइयों का नाम क्या है, तो शेष और रविंद्र, और बहन का नाम है क्या, कविता। तो तीन जन भाई बहन, दो भाई का नाम शेष और रविंद्र और बहन का नाम कविता। अब ध्यान रखिएगा, इससे अपन क्या करते हैं तो साहित्यकार और उनकी रचनाओं को बना लेते हैं। तो शेष से है पंडित शेष नाथ शील, तो ये साहित्यकार हैं पंडित शेषनाथ शील। रविंद्र से उनकी एक रचना है रविंद्र दर्शन। कौन सी रचना? रविंद्र दर्शन। और कविता से है कविता लता। समझे कि नहीं समझे? तो मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया कि तीन भाई बहन का नाम याद रख लो, दो भाई हैं एक बहन है, शेष, रविंद्र और कविता। तो साहित्यकार और उनकी रचनाएं रेडी हो जाएंगी। तो पंडित शेषनाथ शील है शेष से, रविंद्र से इनकी एक रचना रविंद्र दर्शन, और कविता से इनकी दूसरी रचना क्या है, कविता लता। ठीक है, अब आप लोग जानते ही हैं कि वीडियो का अगला जो फेज होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, तो पिछला जो वीडियो था उसमें जो प्रश्न मैंने दिए थे उनको डिस्कस करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन था छत्तीसगढ़िया ओलंपिक के संबंध में असत्य क्या है। तो असत्य में हरेली तिहार के दिन इसका शुभारंभ किया गया था, तो ये बात तो बिल्कुल क्या है, सही है। अगला स्टेटमेंट, इसके अंतर्गत 16 प्रकार की अलग-अलग खेल विधाओं को शामिल किया गया था, ये बात भी बिल्कुल सही है। और तीसरा, इसमें तीन आयु वर्ग थे या आयु वर्ग को तीन भागों में बांट दिया गया था, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। एक था 18 से कम, फिर था 18 से 40 और तीसरा वर्ग था 40 से अधिक। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं। तो असत्य क्या हुआ, इनमें से कोई नहीं असत्य, ठीक है कि नहीं है। अगला क्वेश्चन, मुख्यमंत्री जी ने प्रदेश के प्रथम स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय का लोकार्पण कहां किया था? तो आपको याद होगा पिछले वीडियो में मैंने बताया था यह लोकार्पण कांकेर में हुआ।
अच्छा, अब इसके बाद मिस्टेक हो गया जी लिखने में, अगला क्वेश्चन जो है वो सीधा वन टू का फोर हो गया है। एक क्वेश्चन मुझसे ऐसा लगता है कि इंपोर्ट करने में दिक्कत हो गया, चलो ठीक है, इतना तो माफ कर देना यार, और नहीं करोगे तो भजिया खाओ, मत करो, मेरे क्या है। तो बैटल नॉट येट ओवर, ये आत्मकथा, ये आत्मकथा किसकी है? तो ये आत्मकथा है छत्तीसगढ़ के वर्तमान राज्यपाल श्री विश्वभूषण हरिचंदन जी की। समझे कि नहीं समझे? तो ये क्वेश्चन थे, ठीक है। एक क्वेश्चन मेरे से मिस हो गया ऐसा लग रहा है इंपोर्ट करने के समय, तो जितने हैं उतने को मैंने करा दिया, ठीक है। तो अब ये पंद्रह से लेके इकतीस तक के जो इंपॉर्टेंट current affairs हैं एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, इनको जरा अच्छे से अपन देखते और समझते हैं। सबसे पहले है छत्तीसगढ़ को मिला राष्ट्रपति के हाथों भूमि सम्मान, ठीक है। तो राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जो है उनके हाथों अठारह जुलाई दो हज़ार तेईस का दिन था और नई दिल्ली के विज्ञान भवन में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया, जिसमें छत्तीसगढ़ को भूमि सम्मान मिला। अच्छी बात है। इसके साथ दो जिले हैं, एक का नाम है सरगुजा और दूसरे का नाम है बेमेतरा। इनको भूमि प्रबंधन और प्रशासन के लिए क्या मिला है? प्लैटिनम सर्टिफिकेट भूमि सम्मान का। किसका प्लैटिनम सर्टिफिकेट? भूमि सम्मान का प्लैटिनम सर्टिफिकेट दिया गया सरगुजा और बेमेतरा को, ठीक है। तो ये तो दो न्यूज है। अब इसको डिटेल में थोड़ा समझने की कोशिश करना। Basically digital India land record modernisation programme, तो केंद्र सरकार के द्वारा digital India land record modernisation programme को चलाया जा रहा है, जिसके माध्यम से जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं उनको क्या किया जा रहा है, मॉडर्नाइज किया जा रहा है, डिजिटलाइज किया जा रहा है, ताकि ये जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं इनको लोगों को अवेल कर पाना, पा पाना कैसा हो जाए, एकदम आसान हो जाए। समझ में आया? पहले बहुत मुश्किल था, दौड़ना भागना पड़ता था, आवेदन लगाना पड़ता था, तब कहीं जाकर रिकॉर्ड निकलता था। तो इस प्रोग्राम के माध्यम से लैंड रिकॉर्ड्स का डिजिटलाइजेशन किया जा रहा है, जिसके माध्यम से होगा क्या कि जब आपको लैंड रिकॉर्ड चाहिए तो आप अपने मोबाइल या किसी कंप्यूटर अगर आपके पास है तो वेबसाइट के माध्यम से इन लैंड रिकॉर्ड्स को बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। समझ में आया? अब ये जो DILRM कहते हैं इसे, इस प्रोग्राम के अंतर्गत भूमि प्रबंधन का काम हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में 95% हो चुका है। कितना परसेंट हो चुका है? 95%। और इसलिए छत्तीसगढ़ को कौन सा सम्मान मिला है? भूमि सम्मान मिला है। समझ में आया कि नहीं आया? और यही काम हमारे सरगुजा और बेमेतरा डिस्ट्रिक्ट में कितना हो चुका है? पूर्ण हो चुका है, 100% हो चुका है। इसलिए अलग से इनको प्लैटिनम सर्टिफिकेट मिला है।
समझ में आया? तो मैंने आपको क्या कहा, digital India land record modernisation programme के अंतर्गत भूमि प्रबंधन का काम हमारे यहाँ 95% हुआ है, इसलिए हमको भूमि सम्मान मिला। और सरगुजा बेमेतरा ये डिस्ट्रिक्ट में 100% पूर्ण हो गया है, इसलिए इनको क्या मिला है, तो इनको प्लैटिनम सर्टिफिकेट भूमि सम्मान प्राप्त हुआ है। ठीक है कि नहीं है? अब थोड़ा सा ध्यान रखना कि ये जो DILRM digital India land record modernisation programme है, बेसिकली इसके चार घटक हैं। और चार घटक क्या-क्या हैं? तो सबसे पहले इसके अंतर्गत लैंड रिकॉर्ड्स का मॉडर्नाइजेशन या डिजिटलाइजेशन आता है। क्या आता है? लैंड रिकॉर्ड्स का डिजिटलाइजेशन, लैंड रिकॉर्ड्स को डिजिटलाइज कर देना। ठीक है कि नहीं है? इसके अलावा पंजीयन कार्यालय से क्या करना, कोऑर्डिनेशन। फिर है क्या, मॉडल रिकॉर्ड रूम की स्थापना करना, स्टैब्लिशमेंट करना किसका, मॉडल रिकॉर्ड रूम्स का, और सर्वे और रिसर्वे का कार्य। तो ये चार घटक हैं जिसके अंतर्गत भूमि प्रबंधन का काम जो है वो हो रहा है। किस प्रोग्राम में? Digital India land record modernisation programme. ये प्रोग्राम 95% कंप्लीट हुआ है कहां पर? हमारे राज्य में। 100% कंप्लीट हो चुका है कहां पर? तो सरगुजा और बेमेतरा डिस्ट्रिक्ट में, जिसके लिए ध्यान रखना सरगुजा बेमेतरा को स्पेशली प्लैटिनम सर्टिफिकेट मिला है। ठीक है, तो लैंड रिकॉर्ड का डिजिटलाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन करना इस प्रोग्राम का क्या है, बेसिक ऑब्जेक्टिव है। तो मेरे हिसाब से इस न्यूज को तो काफी अच्छे तरीके से आप लोग क्या है समझ गए होंगे। अब ध्यान आपको क्या रखना है, अगर इसमें से प्रश्न या क्वेश्चन की बात करूं तो देखिए सबसे पहले इसमें से अगर एमसीक्यू टाइप का बात करोगे ना तो आपको पूछ सकता है कि भूमि सम्मान जो है वो किसके द्वारा दिया गया, तो पहला क्वेश्चन किसको मिला, तो छत्तीसगढ़ को। ठीक है कि नहीं है? अच्छा, अब सेपरेटली अगर जिलों को पूछना चाहेगा पूछ देगा भैया प्लैटिनम सर्टिफिकेट कौन-कौन से जिलों को मिला है, तो सरगुजा और बेमेतरा। ये बेसिकली आपका सेकंड क्वेश्चन बन सकता है। बहुत ज्यादा डिटेल में अगर पूछने की कोशिश करें तो थर्ड पूछ देगा कि ये जो प्रोग्राम है इसके चार घटक कौन-कौन से हैं, तो ये भी आपको सेपरेटली पूछा जा सकता है। तो ये कह लो आप कि तीन प्रकार के एमसीक्यूज जो हैं वो आपको पूछ सकते हैं। अगर देखो ना तो पेपर नंबर 4 जो है इसमें ना सेपरेटली आप मेंस के सेक्शन में 30 वर्ड्स में रेडी कर सकते हो, 30 शब्दों में digital India land record modernisation programme को। ठीक है कि नहीं है? तो ध्यान इसमें आपको रखना है। अब नेक्स्ट पर आ जाओ यार, तो नेक्स्ट क्या है, तो देखिएगा मुख्यमंत्री ने किया छत्तीसगढ़ी नाटक सुराजी गांव का विमोचन। ठीक है, ध्यान रखना है ये जो नाटक है सुराजी गांव, इसका उन्होंने विमोचन किया कहां पर, तो विधानसभा परिसर में उनका जो कार्यालय है, समझ में आया, उनका जो ऑफिस है वहां पर। अब ये जो नाटक है ये रचना किसकी है, तो श्री दुर्गा प्रसाद पारकर जी की।
सुराजी गांव की रचना किसने की है? तो ये नाटक है जिसकी रचना दुर्गा प्रसाद पारकर जी ने की है। अगला ध्यान रखना है कि ये जो नाटक है ये किस पर आधारित है, बेस्ड है, तो सरकार का जो महत्वाकांक्षी स्कीम है जिसका नाम क्या है, नरवा गरवा घुरुवा बाड़ी, ये जो योजना है इसी योजना के ऊपर श्री दुर्गा प्रसाद पारकर जी की नाटक सुराजी गांव है। ठीक है कि नहीं है? अब नेक्स्ट आपको क्या ध्यान रखना है, तो ये जो सुराजी गांव है इसकी रचना के माध्यम से वो क्या कर रहे हैं, क्या प्रयास कर रहे हैं, तो जो राज्य सरकार की ये जो योजना चल रही है उसके प्रति लोग क्या हों, जागरूक हों और अधिक से अधिक इसका क्या कर सके, लाभ उठा सके। ये इनका क्या है, मेजर ऑब्जेक्टिव है इस नाटक को लिखने के पीछे का। अब आपको ध्यान रखना है, इसमें से क्वेश्चंस की बात करूं तो एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन बन जाएंगे। पहला क्वेश्चन पूछेगा सुराजी गांव इसका विमोचन कौन किए, तो मुख्यमंत्री जी। एक। सेकंड पूछेगा किसकी रचना है, तो दुर्गा प्रसाद पारकर जी। और डिटेल में पूछना होगा तो पूछ देगा कि ये बेसिकली किस योजना पर आधारित है, तो नरवा गरुवा घुरुवा बारी इस योजना के ऊपर आधारित है संगवारी। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो तीन प्रकार के क्वेश्चन इसमें से बन जाएंगे। ठीक है भाई, आगे बढ़ जाते हैं। Raipur बनेगा पपीता उत्पादक जिला, आईआईएचआर ने तैयार की है क्या पपीता की उन्नत प्रजाति, नाम है उसका अर्का प्रभात। आईआईएचआर बोलोगे तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ हॉर्टिकल्चर है, कहां पर ये? बैंगलोर। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है भाई, अब ध्यान रखना एक योजना है जिस योजना का नाम है एक उत्पाद एक जिला योजना। तो ध्यान रखना इस योजना का मेजर ऑब्जेक्टिव यह है, केंद्र सरकार की योजना है ये भी, ऑब्जेक्टिव ये है कि बेसिकली हर राज्य के हर जिले या एटलीस्ट एक जिले से कोई एक ऐसा उत्पाद निकले जिससे कि उस राज्य और उस जिले की क्या हो सके, पहचान बन सके। इसको ना नेशनल लाइवलीहुड मिशन, राष्ट्रीय आजीविका मिशन के अंतर्गत इस योजना को चलाया जा रहा है। और इसी योजना के अंतर्गत Raipur जिले का चयन हुआ है किसके लिए पता है? पपीते की खेती के लिए। समझ में आया कि नहीं आया? तो एक योजना है, उस योजना के तहत Raipur जिले का चयन हुआ है पपीता के खेती या फार्मिंग के लिए। ठीक है भाई, अब ध्यान रखना इसके लिए क्या किया जा रहा है, तो किसानों को उन्नत प्रकार के पपीते का जो ब्रीड है या वैरायटी है वो दिया जा रहा है। ठीक है कि नहीं है? अब ये ब्रीड है या वैरायटी जो है, ब्रीड क्या यार, वैरायटी, इसका नाम क्या है? नाम है अर्का प्रभात। और इस अर्का प्रभात को बनाया किसने है? तो Indian Institute of Horticulture Bangalore ने। ठीक है कि नहीं? इसका पौधा Raipur लाया जा चुका है। और ध्यान रखना ये जो है ना, इसमें स्पेशल रोग प्रतिरोधी क्षमता है। ठीक है, पपाया रिंग वर्म्स करके बोलते हैं या पपाया रिंग वायरस, वर्म्स नहीं रिंग वायरस, रिंग वर्म तो क्या है जानवरों में हो जाता है। पपाया रिंग वायरस करके एक स्पॉट वायरस होता है, इस स्पॉट वायरस से ये प्रतिरोधी है। मतलब अर्का पपीता आप अपने घर में लगाओगे तो स्पॉट रिंग वायरस जो है आपके पपीता के पेड़ में नहीं लगेगा, नहीं आएगा ये वायरस। स्पॉट रिंग वायरस कई बार आप लोग देखे होंगे, पपीता का जो ऐसा फल रहता है ना, ऐसा ऐसे टाइप का रहता है पपीता, उसमें ऐसा गोल गोल टाइप का ऐसा चकता चकता बना रहता है, वही है स्पॉट रिंग वायरस पपीता का। समझ में आया? तो इसके प्रति ये प्रतिरोधी होता है। ठीक है, तो Raipur में किसका पपीता खेती होगा और कौन सा प्रजाति लगाया जाएगा, तो रहेगा अर्का प्रभात। और इसको डेवलप कहां किया गया है, तो बैंगलोर में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ हॉर्टिकल्चर के द्वारा। ठीक है भाई, अब ध्यान रखना, अगर इसमें से क्वेश्चन बोलेंगे तो पहला क्वेश्चन बन जाएगा कि एक उत्पाद एक जिला योजना, इसमें Raipur का चयन किसकी खेती के लिए किया गया है, पपीता। पहला, कौन से प्रकार का खेती या कौन से प्रकार का पपीता का खेती, अर्का प्रभात। थर्ड आपको पूछेगा किस प्रकार के वायरस से रेजिस्टेंट प्रतिरोधी है, तो स्पॉट वायरस से ये प्रतिरोधी है। चौथा डिटेल में पूछ सकता है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ हॉर्टिकल्चर कहां पर है करके, ठीक है, तो ये है बैंगलोर। ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट न्यूज पर आ जाते हैं। अब नेक्स्ट है, अगर आप ध्यान से देखें तो मई 2030 का जो डेल्टा रैंकिंग है नीति आयोग का, उस रैंकिंग में छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले ने बाजी मारी है। ठीक है कि नहीं है? क्यों बाजी मारी भाई? तो कृषि और जल संसाधन के क्षेत्र, इस क्षेत्र के अंतर्गत, समझ में आया कि नहीं आया? तो कृषि और जल संसाधन का जो क्षेत्र था, इस क्षेत्र के अंतर्गत उत्कृष्ट कार्य, बेहतरीन कार्य करने के लिए राजनांदगांव जो है वो असल में रहा देश में थर्ड प्लेस पर। समझ में आया कि नहीं? बहुत सारे इंडिकेटर्स में से एक इंडिकेटर था क्या, कृषि और जल संसाधन क्षेत्र के अंतर्गत किए गए कार्य, और उन्हीं में राजनांदगांव जो है वो आया है थर्ड। और इसलिए राजनांदगांव को क्या कहा जा रहा है, चैंपियन ऑफ चेंज। क्या कहा जा रहा है? चैंपियन ऑफ चेंज। ठीक है कि नहीं है? अब कृषि जल संसाधन यह जो क्षेत्र है, इसके अंतर्गत कौन-कौन सी चीजें आती हैं जिनमें राजनांदगांव ने अच्छा काम किया है, तो एक है माइक्रो इरिगेशन के रकबे में क्या हुई है, वृद्धि हुई है। तो अच्छा बात है, जब रकबे में वृद्धि होगी मतलब ज्यादा क्षेत्र में खेती हुई, उत्पादकता क्या होगी, बढ़ जाएगी।
मनरेगा के अंतर्गत तैयार जल स्रोत, मतलब मनरेगा के अंतर्गत बहुत ज्यादा मात्रा में जल स्रोत जो है वो तैयार हुए हैं, तो अच्छा बात है, इरिगेशन में काम आएगा। पशुओं का टीकाकरण हुआ है तो ये भी अच्छा बात है। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, कृत्रिम गर्भधारण, ये भी अच्छा बात है। और दूसरा क्या है, कृषि उत्पादकता में क्या हुई है, बढ़ोतरी हुई है, जिसके कारण राजनांदगांव को क्या मिली है, सफलता मिली है। क्लियर है कि नहीं? तो ये तो इसका हो गया डिटेल। अब अगर कहोगे कि आप इसमें से क्वेश्चन बता दो तो ध्यान रखना आपको सबसे पहले पूछेगा कि राजनांदगांव का रैंक कितना था, पहला क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन, किस क्षेत्र में, कौन से फील्ड में मिला, समझ में आया कि नहीं आया? और बहुत डिटेल करना होगा तो उस फील्ड के अंतर्गत आने वाले जो इंडिकेटर्स हैं वो कौन-कौन से हैं करके तीन प्रकार के एमसीक्यूज जो है वो बन सकते हैं। इसके अलावा कृषि क्षेत्र में अगर आप ऐसे लिख रहे हैं तो इसमें आप इस फैक्ट को current affairs का यूज कर सकते हैं, तो बेसिकली ये काम में आ जाएगा ऐसे के लिए भी आपके। चलो भाई आगे बढ़ जाएं। छत्तीसगढ़ में काली मिर्च की खेती होगी। अब वैसे तो बहुत सारी चीजें लिखी हैं, लेकिन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काम क्या क्या है पता है? ये खेती कहाँ होगी तो कोंडा गांव ब्लॉक विकासखंड, जिला भी कोंडा गांव हुआ, ग्राम का नाम है चलका। क्या नाम है ग्राम का? चलका। और कौन सी संस्था करेगी तो Maa Danteshwari herbal farm and research centre. Clear है कि नहीं है? तो आपको ना ये दो ठो एमसीक्यू के रूप में सीधा सीधा क्वेश्चन पूछेगा, छत्तीसगढ़ में काली मिर्च की खेती कहाँ होती है? तो कोंडा गांव में होती है। ठीक है कि नहीं? कौन करता है? Maa Danteshwari herbal farm and research centre. अब काली मिर्च की खेती के लिए किस प्रकार की मिट्टी चाहिए? तो लाल लैटराइट मिट्टी हो, लाल मिट्टी उत्तम होती है। जल धारण क्षमता, वाटर रिटेंशन कैसा होना चाहिए? तो फिर जल धारण क्षमता ठीक ठाक सी मिट्टी में होनी चाहिए। पीएच मान कितना होना चाहिए? थोड़ा सा एसिडिक, फाइव से सिक्स के आसपास। जलवायु क्लाइमेट कैसा हो? बढ़िया, थोड़ा सा ठंडा वाला हो। और तापमान न्यूनतम कितना चले जाए? दस से बारह। तो ये उपयुक्त है किसकी खेती के लिए? काली मिर्च की। और <clears throat> इसीलिए काली मिर्च की खेती जो है वो कहाँ होने वाली है? छत्तीसगढ़ पे। गलती से अगर लाल मिर्च बोल दिया होगा तो माफ कर देना, काली मिर्च की खेती है, लाल मिर्च की नहीं, काली मिर्च की। ठीक है कि नहीं है? तो कोंडा गांव में होगा काली मिर्च की खेती। आगे आ जाओ। अब प्रदेश में नवीन पुलिस रेंजों का गठन हुआ, तो ध्यान रखना Raipur रेंज जो था ना, इसको दो भागों में बांटा गया, एक जिला Raipur अलग और दूसरा Raipur ग्रामीण, Raipur रूरल। और Raipur रूरल जो है उसमें क्या क्या आएगा? तो धमतरी, महासमुंद, गरियाबंद, बलौदा बाजार, भाटापारा। तो Raipur जिला सेपरेट और Raipur संभाग में जो चार ठो बच गया वो Raipur ग्रामीण के नाम से। फिर Durg रेंज जो है, अब Durg रेंज को फिर से रीऑर्गेनाइज किया गया। Durg में सिर्फ Durg, बेमेतरा, बालोद होंगे और नया रेंज बना है क्या? राजनांदगांव, दुर्ग से काट के अलग। तो Raipur से काट के दो बने, जिला Raipur और Raipur ग्रामीण, वैसे ही Durg से काट के राजनांदगांव को भी अलग कर दिया गया। तो अब Durg रेंज में Durg, बेमेतरा, बालोद है और राजनांदगांव रेंज में क्या क्या है? तो कबीरधाम, खैरागढ़, छुईखदान, गंडई, उसके बाद राजनांदगांव और मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। तो ये राजनांदगांव रेंज है। इसके अलावा बिलासपुर रेंज तो है ही, सरगुजा रेंज है, बस्तर रेंज है। तो पहले क्या था? Raipur range, Durg range, Bilaspur range, Surguja range और बस्तर रेंज। और अब Raipur दो ठो है, जिला Raipur, Raipur ग्रामीण, Durg तो ठीक है, सेपरेट रेंज बन गया क्या? राजनांदगांव, फिर बिलासपुर है, सरगुजा है और बस्तर है। ठीक है कि नहीं है? तो आपको एमसीक्यू में बहुत हुआ तो पूछ लेगा कि पूछ लेगा भैया बता दो छत्तीसगढ़ में रेंज की संख्या कितनी है। तो Raipur कितना हुआ? दो ठो, एक ठो Durg, एक ठो राजनांदगांव, एक ठो बिलासपुर, एक ठो सरगुजा और एक ठो बस्तर। एक दो तीन चार पांच दो सात ठो रेंज है, ध्यान रख लेना। समझ में आया कि नहीं आया? तो इफेक्टिव पुलिसिंग जो है उसको अंजाम देने के लिए या इफेक्टिव पुलिसिंग करने के लिए इसको किया गया है। अगला, मोर बिजली ऐप का नया वर्जन 2.0 लॉन्च किया गया। कब किया गया है? तो 29 जुलाई। कौन किए हैं? तो भैया माननीय मुख्यमंत्री जी, फोटो में दिख रहे हैं आपको, ठीक है कि नहीं है? तो मोर बिजली ऐप का 2.0 कब? 29 जुलाई। तो ध्यान रखना इसका जो पहला वर्जन था वो सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर 2020 को लॉन्च हुआ था, ठीक है कि नहीं है? और इसको अभी भी लगभग तेरह लाख पच्चीस हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स जो है वो क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। ठीक बात है। अब ये जो एप्लीकेशन है ना, इसके माध्यम से घर बैठे लगभग छत्तीस छत्तीस प्रकार की सेवाएं जो है प्राप्त की जा सकेंगी। ठीक है भाई। इसके अलावा ध्यान रखना, ये छत्तीसगढ़ी में जानकारी देने वाला पहला गवर्नमेंट ऐप है, पहला शासकीय ऐप है जो कि छत्तीसगढ़ी भाषा में क्या करता है, जानकारी देता है, इंफॉर्मेशन देता है। हाफ बिजली बिल योजना जो है उसके अंतर्गत जो भी छूट मिल रही है वो भी इससे पता चल जाएगी। ध्यान आपको एक चीज यह भी रखना है कि भुइयां जो मोबाइल ऐप है उसके बाद सिर्फ मोर बिजली ऐप ही है जो कि 10 लाख से अधिक डाउनलोड्स हो चुका है। समझ में आया कि 10 लाख से अधिक डाउनलोड हो चुका है। तो भुइयां ऐप के बाद सेकंड ही है मोर बिजली जिसका 10 लाख डाउनलोड्स है। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है। तो ध्यान आपको क्या रखना है, कब स्टार्ट हुआ है, कितने प्रकार की सेवाएं प्राप्त होंगी, कौन सी भाषा है। अब आ जाओ इसमें से क्वेश्चंस पे। तो सबसे पहले पूछ लेगा कि भैया ये कब आया, दूसरा पूछ लेगा कितनी प्रकार की सेवाएं इससे प्राप्त हो सकती हैं। ठीक है कि नहीं है? अच्छा, अगर आप मेंस की बात करें ना तो ध्यान रखना आप लोग ना पेपर नंबर फोर साइंस टेक वाला जो पेपर है इसमें थर्टी वर्ड्स में आप क्या करना, इस क्वेश्चन को रेडी कर ले रहना। आपको मोर बिजली ऐप 2.0 के ऊपर थर्टी वर्ड्स में लिखने के लिए आ सकता है। तो इतना सारा जो कंटेंट अपन डिस्कस किए हैं उन कंटेंट्स के माध्यम से आप लोग एक बढ़िया सा आंसर जो है वो लिख पाएंगे। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। तो ध्यान रखना है कि कोरबा जो डिस्ट्रिक्ट है हमारा, उसमें हमारे राज्य का सबसे बड़ा तेरह सौ बीस मेगावाट का पावर प्लांट जो है उसका फाउंडेशन स्टोन रखा है, आधारशिला रखी है उनतीस जुलाई को। किसने? तो हमारे सीएम सर ने। अब ये जो पावर प्लांट बनेगा ना, तो ध्यान रखना हसदेव थर्मल पावर प्लांट जो है उसी परिसर में इसे बनाया जाएगा। ये जो है सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड रहेगा। आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी क्या होती है। और इसका नामकरण भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी के ऊपर होगा, ऐसी घोषणा की गई है। ठीक है भाई, लागत की अगर बात करूं तो बारह हजार नौ सौ पंद्रह करोड़ रुपए की लागत से यह प्लांट बनने वाला है और 660 एमडब्ल्यू की दो इकाइयां होंगी, तो 660 इंटू टू तो आ जाएगा तेरह सौ बीस। ठीक है, इस प्लांट का कमीशनिंग दो हज़ार अट्ठाईस, दो हज़ार अट्ठाईस तक हो जाएगा। ऐसा प्लान है कि दो हज़ार उनतीस में पहला यूनिट 660 एमडब्ल्यू का चालू हो जाएगा और दो हज़ार तीस में दूसरा जो यूनिट है 660 एमडब्ल्यू का वो भी क्या हो जाएगा, रेडी हो जाएगा और पूरा प्लांट दो हज़ार तीस तक फंक्शनल हो जाएगा। अगर प्रति मेगावाट मैं बात करूं कि कितनी लागत आ रही है तो वो है 9.78 करोड़ रुपए की। ठीक है भाई, एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर प्रश्नों पर आ जाए तो ध्यान आपको रखना है, पहला ही क्वेश्चन बनेगा कि ये तेरह सौ बीस एमडब्ल्यू का जो सबसे बड़ा प्लांट बन रहा है छत्तीसगढ़ का वो कहां बन रहा है, तो कोरबा। सेकंड, इसका नामकरण ठीक है कि नहीं है। क्षमता से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, सबसे बड़ा प्लांट जो उसकी क्षमता क्या होगी, तो 660 इंटू टू तेरह सौ बीस एमडब्ल्यू, और उसके ऊपर पूछ सकता है कौन सी टेक्नोलॉजी पर आधारित है, तो सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी पर यह आधारित रहने वाली है। ऐसे चार एमसीक्यूज जो हैं इस टॉपिक से क्या है, बन सकते हैं। अच्छा, अब फाइनली आ जाते हैं अपन किस पर, तो वजन त्योहार। मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से वजन त्योहार बहुत इंपॉर्टेंट है, मेंस में थर्टी वर्ड्स में सेपरेट पूछेगा, याद रखना। ठीक है, वजन त्योहार जो है पहली बार इसका आयोजन किया गया था कब, वर्ष दो हज़ार बारह तेरह, टू थाउजेंड ट्वेल्व और थर्टीन के बीच। ठीक है भाई, तो ऐसे बच्चे जो कि छह वर्ष की आयु से कम हैं, उनमें जो न्यूट्रिशनल लेवल्स है, पोषण का स्तर है, उसके आकलन के लिए, उसके जांच के लिए यह वजन त्योहार होता है। ठीक है कि नहीं है। अब इसमें आयु वजन के साथ साथ बच्चों की ऊंचाई जो है उसकी जानकारी के माध्यम से देखा जाता है कि उस बच्चे में डिसेबिलिटी की क्या जानकारी है, निशक्तता संबंधित जानकारी जो है वो निकाली जाती है। तो ऐसा होता यह है कि आयु, वजन और ऊंचाई डालने पर सॉफ्टवेयर के माध्यम से उसमें पता चलता है कि न्यूट्रिशनल लेवल जो है उसकी कमी है कि नहीं है, या कितनी निशक्तता, कितनी डिसेबिलिटी उस बच्चे में है करके। समझ में आया? तो इस प्रकार से सॉफ्टवेयर के माध्यम से पोषण स्तर की जानकारी प्राप्त हो जाती है इस वजन त्योहार के माध्यम से। वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कुपोषण का दर कितना है? तो है 17.76%, 17.76% छत्तीसगढ़ में कुपोषण का डर है, दर है, डर बोल रहा था मैं, दर है। ठीक है, तो क्वेश्चन कहोगे तो मेंस का तो रेडी है, प्री में आपको सीधा सीधा ये पूछ सकता है कि वजन त्योहार इस साल कब से कब तक मनाया गया, तो 1 अगस्त से लेकर 13 अगस्त तक मनाया गया। अच्छा, अगर आप मेंस लिख रहे हो ना, 17.76% छत्तीसगढ़ में कुपोषण का दर जो है ये आपको मेंस में फैक्ट के रूप में काम आ जाएगा जब आप ऐसे लिखोगे तब के लिए। ठीक है कि नहीं है? चलिए अब हम आ जाते हैं कुछ विविध फैक्ट्स पर, और ये जो फैक्ट है सीधा एमसीक्यू के रूप में आपको पूछे जा सकते हैं। तो ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ के जो चीफ जस्टिस हैं श्री रमेश सिन्हा जी, उन्होंने न्यायमूर्ति दीपक कुमार तिवारी को छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के स्थायी जज के रूप में शपथ दिला दी है। अब दिलाई जाएगी लिखा है, दिला दी है, और दिलाई कब है तो 31 जुलाई 2023 के दिन, मतलब ये बात अब पीछे की हो चुकी, पास्ट का हो चुका है। ठीक है कि नहीं है? तो ये सीधा आपको फैक्ट में पूछ देगा कि नए स्थायी जज कौन है, तो श्री दीपक कुमार तिवारी जी आंसर है। फिर ध्यान रखना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत अब छत्तीसगढ़ में कोदो, कुटकी और रागी की फसलें जो हैं वो भी क्या हो गई हैं, शामिल हो गई हैं। ये भी आपको सीधा सीधा एमसीक्यू के रूप में, एक फैक्ट के रूप में देखने को मिल जाएगा। चलिए इस वीडियो को खत्म करते हैं कुछ क्वेश्चंस के साथ। तो ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ में पहला जो क्वेश्चन है वो है काली मिर्च की खेती किस संस्था के द्वारा की जा रही है। ऑप्शंस एबीसीडी के रूप में आप सभी के सामने हैं, जो भी सही है इसको आप लोग जरूर कमेंट करके बताएं। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के संबंध में क्या असत्य है, आपको असत्य बताना है। फिर से एबीसीडी आप सभी के सामने है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। थर्ड है, प्रदेश के किन दो जिलों को भूमि प्रबंधन और प्रशासन के लिए भूमि सम्मान प्लैटिनम सर्टिफिकेट जो है इससे सम्मानित किया गया है। ठीक है, और फाइनली चौथा क्वेश्चन जो है वो क्या है, नीति आयोग की जो डेल्टा रैंकिंग है उसमें किस जिले को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। एबीसीडी चार ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं। तो आप सभी से निवेदन है कि ये जो भी क्वेश्चंस हैं इनके आंसर्स को आप लोग क्या करिए तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए। चलिए, तो इसी के साथ ये जो मेरा वीडियो है ये हो जाता है फिनिश, और मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.